Hello friends, welcome to GK study. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Lecture - 1 के बारे में, जो कि रिलेटेड है आपका hp patwari exam 2024 से। इसमें हम जो है वो प्रीवियस 10 ईयर के जो भी एग्जाम हुए हैं हिमाचल प्रदेश में, उनमें जो भी HP GK के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको डिस्कस करेंगे। देखिए, पैटर्न कोई भी एग्जाम का HP GK आपकी सेम रहने वाली है, आपकी इंडियन जीके सेम रहने वाली है, ठीक है। सिर्फ चेंज क्या होते हैं, आपके करंट अफेयर चेंज होते हैं, तो उनको आपको जो है वो रिवाइज करने की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि अपडेट रहने की ज़रूरत पड़ती है। बाकी HP GK हो या कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, उसमें HP GK आपकी तोड़ मरोड़ के पूछी जाती है या फिर थोड़ा सा अपग्रेड करके पूछी जाएगी, घुमा फिरा के पूछी जाएगी। तो वही चीज़ हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। उसके साथ साथ जो भी आपका मतलब कि क्वेश्चन रहेगा उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन रहेगी इंपॉर्टेंट, वो आपके साथ शेयर की जाएगी। आगे बढ़ने से पहले पटवारी का कोर्स हमने लॉन्च किया हुआ है, हमारा चल रहा है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने इनरोल किया है और अच्छे से चल भी रहा है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो पटवारी का बैच 2024 के लिए तो आप ज्वाइन कर सकते हो। आपको सिंपल सा GKSTUDY app dot com पर जाना है, या फिर इसी पेज पर जाकर नीचे की तरफ आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मैंने डाला है, या फिर कमेंट भी पिन किया है, तो कहीं से भी जाकर आप जो है वो GK STUDY ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पर जब आप पेड कोर्सेज में जाओगे तो पेड कोर्सेज में आपको पहला टेस्ट दिखेगा HP patwari full course 2024 batch के नाम से, और उसमें जब आप क्लिक करोगे तो आपको एक कंटेंट का सेक्शन मिलेगा जिसमें आप जो है वो डेमो मटेरियल देख सकते हो। देखिए, कोई भी कोर्स, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं, कोई भी कोर्स आप ज्वाइन करते हो तो सबसे पहले डेमो चेक कीजिए। अगर कहीं पर डेमो नहीं दिया गया है तो उनसे डेमो मांगिए, ठीक है। डेमो से आप सेटिस्फाई हो अच्छी तरीके से, या फिर आपके कुछ डाउट है तो वो क्लियर कीजिए, उसके बाद ही कोर्स को ज्वाइन कीजिए। तो यहाँ पर आपको 3 वीडियोस, 6 पीडीएफ, एक टेस्ट दिया गया है कि किस तरीके का मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाएगा। रिकॉर्डेड क्लासेस स्टार्टिंग में होगी, लाइव क्लासेस आपकी जो है वो रिवीजन के लिए होंगी, study material, best PDF notes, separate Telegram group, doubt asking group, सभी सेक्शन की क्विज, फुल मॉक टेस्ट, 10,000 से ज़्यादा वन लाइनर, 10,000 से ज़्यादा एमसीक्यूज और भी बहुत कुछ जो है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। मैथ्स की ऑलरेडी हमारी 5 एक क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है। HP GK की भी अभी मैं क्लास लेकर जो है वो आया हूँ, 3 क्लासेस हो चुकी हैं। तो धीरे धीरे हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और आपको तैयारी की और, और अच्छी आपकी जो है वो प्रैक्टिस करवा रहे हैं ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्शन के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाए। प्राइस 1499 है। आप कोचिंग कहीं पर भी ज्वाइन करते हो, आपको पता ही है 5 से 6 हज़ार आपके जो हैं वो प्राइस लग जाता है। उसके अलावा 2027 तक कोई भी पटवारी की वैकेंसी नहीं आएगी, तो अपना टाइम मत वेस्ट कीजिए, अभी से जो है वो तैयारी में लग जाइए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। बाकी कोई भी आपको और डाउट हो nine eight eight two zero six one zero two two पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, सिर्फ व्हाट्सअप के लिए है, कॉल वगैरह आपकी पिक नहीं की जाएगी, तो वहाँ पर भी आप जाकर जो है वो पूछ सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि भृगु ऋषि झील समुद्र तल से लगभग कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है? किसके बारे में पूछा गया है? भृगु ऋषि झील के बारे में पूछा गया है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका जो है वो पूछा गया है। कभी आप पेपर्स वगैरह चेक कर रहे होंगे आपने तो आपको पता ही होगा। तीन चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका 4200 मीटर। अब देखिए इन इस तरीके के क्वेश्चन पूछने के दो चार मेथड बनते हैं कि एक तो एक डायरेक्टली ऐसे ही आपसे पूछ लिया जाए, या फिर आपको मिलाने के लिए दे दिए जाते हैं कि यहाँ पर झीलों के नाम दे दिए जाएंगे और यहाँ पर आपको जो है वो हाइट दे दी जाएगी, किनको मैच करो कि कौन सी हाइट की कौन सी झील है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या है, इसका है आपका 4240 मीटर। अब 40 की जगह 39 भी हो सकता है, 41 भी हो सकता है, ठीक है, यानी कि 40 की जगह 39 भी और 41 भी, ये आगे पीछे होता रहता है, तो ये याद रखनी है, ठीक है। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जो आपकी ये भृगु ऋषि झील है ये कहाँ पर पड़ती है, ठीक है, सबसे पहले आपको ये पता होना ज़रूरी है। तो ये पड़ती है आपकी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में आपकी भृगु ऋषि झील पड़ती है। अच्छा, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में और कौन कौन सी पड़ती है, तो भाई मनतलाई आपकी झील पड़ती है, जो कि बहुत बार पूछी गई है। मनतलाई आपकी झील पड़ती है कहाँ पर, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। सेकंड कौन सी होगी, सेकंड होगी आपकी दयोरी। दयोरी भाई ये भी बहुत बार पूछी जाती है। फिर एक तो भाई कुल्लू का दशहरा फेमस है, तो दशहर झील आपसे पूछी जाती है, ठीक है। एक आपकी आती है श्रिंगत्युंग, श्रिंगत्युंग, ये वैसे अभी इतनी ज़्यादा पूछी नहीं गई है बट पूछी जा सकती है, ठीक है जी। हंसा झील, हंसा झील पानी की तरह साफ दिखाई देती है हंसा झील। फिर आपकी सरयोलसर, सरयोलसर, सलियोरसर झील जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बूढ़ी नागिन देवी का मंदिर भी यहाँ पर है और आभी नाम की चिड़िया का संबंध इससे है, ठीक है। मैंने अपनी वीडियोस में बहुत बार आपको बताया है, ये भी आपकी कुल्लू जिले में पड़ती है, ठीक है। डहनासर, डहनासर, डहनासर झील भी जो है वो आपकी कहाँ पर पड़ती है, ये भी आपकी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। और एक पड़ती है आपकी नैनसर। तो ये सारी झीलें आपकी कुल्लू की पड़ती है। कौन कौन सी, भृगु ऋषि झील, मनतलाई, देओरी, दशहर, श्रृंगत्युंग, हंसा, सरयोलसर, डहनासर और नैनसर। इन सभी झीलों की आपको थोड़ी बहुत हाइट का भी आइडिया होना चाहिए, ठीक है। भृगु ऋषि झील के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया कि 4240 मीटर जो है वो इसकी हाइट है। बाकी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सारे, आपको जो है वो पता होने ज़रूरी है। I hope आपको क्लियरिटी हो गई होगी। अगले क्वेश्चन के बारे में जो है वो बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, समुद्र तल से मुलकिल्ला ग्लेशियर की ऊंचाई कितनी है। मुलकिल्ला ग्लेशियर के बारे में यहाँ पर पूछा गया है, what is the height of Mulkilla glacier above sea level. चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका 6478। सेकंड आंसर इसका सही रहेगा, 6478 मीटर जो है वो इसकी हाइट है। अब ये क्वेश्चन आपका क्लर्क वगैरह में, असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह में, कंप्यूटर ऑपरेटर वगैरह में पूछा गया है, ठीक है। और इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अच्छा, मुलकिल्ला ग्लेशियर पड़ता कहाँ पर है, ठीक है, तो लाहौल एंड स्पीति में जो है वो आपका मुलकिल्ला ग्लेशियर पड़ता है। एक क्वेश्चन ये बन गया। कौन सी घाटी में पड़ता है, तो भागा घाटी में जो है वो आपका मुलकिल्ला ग्लेशियर पड़ता है। एक क्वेश्चन आपका ये बन गया। भागा घाटी के और ग्लेशियर कौन कौन से हैं, तो एक तो भागा घाटी के नाम से ही भागा ग्लेशियर आपका पड़ जाता है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। सेकंड क्या बन जाता है इंपॉर्टेंट, मिलांग ग्लेशियर भी जो है वो आपका भागा घाटी में पड़ता है, ठीक है। और इसके अलावा लेडी ऑफ केलांग, आपने सुना होगा लेडी ऑफ केलांग जो कि आपका एक लेडी की तरह दिखाई देती है जिसकी आकृति, वो भी आपका ग्लेशियर कहाँ पर पड़ता है, भागा घाटी में पड़ता है, ठीक है। तो ये सारे आपको जो है वो पता होने ज़रूरी हैं।
देखिए, जब भी आप कोई एमसीक्यू पढ़ते हो तो सबसे बेस्ट तरीका एमसीक्यू पढ़ने का यही होता है कि आप उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़रूर पढ़ें। ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ लिया मुल्किल्ला ग्लेशियर की ऊंचाई कितनी है भाई छः हज़ार चार सौ अठहत्तर और गायब हो गए, ऐसा नहीं करना है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि मुल्किल्ला कहाँ पर पड़ता है। जब आपको पता लगा मुल्किल्ला भाई लाहौल स्पीति में पड़ता है और भागा घाटी में पड़ता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि भागा घाटी में और कौन कौन से ग्लेशियर पड़ते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा देखिए लाहौल स्पीति में आपकी चंद्रा घाटी भी पड़ती है, ठीक है जी। चंद्रा के अलावा आपकी जो है वो कौन सी घाटी पड़ती है, पत्तन घाटी भी पड़ती है। इनमें भी अलग अलग ग्लेशियर है, तो सबके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर चंद्रा घाटी की बात करें तो बड़ा शिगड़ी, जो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है बड़ा शिगड़ी, वो कहाँ पर पड़ता है, वो आपका चंद्रा घाटी में पड़ता है, ठीक है। उसके अलावा चंद्रा ग्लेशियर हो गया, गेफांग ग्लेशियर हो गया, कुल्टी ग्लेशियर हो गया, ये सारे कहाँ पर पड़ते हैं, ये चंद्रा घाटी में आपके पड़ते हैं। फिर पत्तन घाटी में सोना पानी हो गया, पैराद हो गया, मियार हो गया, ये सारे किस में पड़ते हैं, ये आपके पत्तन घाटी में पड़ते हैं। पैराद ग्लेशियर को टूटी हुई चट्टान भी कहा जाता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जब भी आप कहीं पर एमसीक्यूज लिखें तो उसके साथ सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो ऐड करें, इसी तरीके से तैयारी की जाती है, ठीक है, समझ गए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है इंदौरा का काठगढ़ गांव, किसके बारे में बात हो रही है, काठगढ़ गांव के बारे में बात हो रही है, कहां का, इंदौरा का। निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये तो आपको यहां पर दिख ही गया होगा मैं किसकी बात कर रहा हूं। तो ये पुराने शिव मंदिर के लिए जो है वो प्रसिद्ध है इंदौरा का काठगढ़ गांव। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो शिव की मूर्ति है वो बोला जाता है कि दो पार्ट में डिवाइड है और ये हर साल जो है वो थोड़ा सा फैलती है, ठीक है, थोड़ा सा सिकुड़ती है, ऐसा बोला जाता है। बाकी जो वहाँ पर रहते हैं उनको पता होगा काठगढ़ विलेज के बारे में, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवीं शताब्दी में निर्मित प्रसिद्ध बैजनाथ मंदिर का उन्नीसवीं शताब्दी में किस शासक द्वारा जीर्णोद्धार करवाया गया था, ठीक है, यानी कि किसने रिनोवेट करवाया था, जो कि आपका थर्टींथ सेंचुरी में मंदिर बना था बैजनाथ टेम्पल, तो नाइनटीन्थ सेंचुरी में उसको रिनोवेट निम्नलिखित में से किसने करवाया था? घमंडचंद था, विधिचंद था, फिरोज शाह तुगलक था, या था फिर आपका राजा संसार चंद। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका राजा संसार चंद। ये काम जो है वो संसार चंद के द्वारा जो है वो किया गया था, संसार चंद, ठीक है जी, ये आपको याद रखना है। बाकी इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भवानी महल और विजय महल निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? किसके बारे में पूछा गया है? भवानी महल के बारे में और विजय महल के बारे में, दोनों महल, दोनों में से एक का भी आपको पता है तो आप आंसर जो है वो सही टिक करोगे। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही आंसर है वो है आपका मंडी। मंडी जिले में जो है वो आपके भवानी महल और उसके साथ साथ जो है वो विजय महल पड़ते हैं। विजय प्लस भवानी दोनों याद रखने हैं। उसके अलावा देखिए मंडी के बारे में आपको ये भी पता ही होगा कि सबसे ज़्यादा दूसरे जिलों के साथ जो सीमा लगती है वो मंडी जिले के जिले की लगती है। अगर आपने बेसिक जियोग्राफी पढ़ी होगी तो आपको पता ही होगा, ठीक है। ये बेसिक जियोग्राफी हमने पटवारी में तो कवर कर दी है। छः जिलों के साथ जो है वो सीमा लगती है, प्लस कांगड़ा भी एक ऐसा जिला है जिस जो अदर जिलों के साथ सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है छः जिलों के साथ, ठीक है जी। मंडी रियासत की स्थापना किसने करी थी? रियासत रियासत की स्थापना के बारे में बात करें तो बाणसेन पता ही होगा आपको। और अगर मंडी शहर के बारे में बात करें तो होगा आपका अजबर सेन।
ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी ज़रूरी है। कहीं पर भी मंडी का नाम है तो मंडी के बारे में, कुल्लू का नाम आया तो कुल्लू के बारे में, कांगड़ा का नाम आया तो कांगड़ा के बारे में थोड़ी सी डिटेल आपको पढ़नी ज़रूरी है। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में मसरूर में स्थित चट्टान मंदिर का निर्माण किस शताब्दी के आसपास हुआ था? मसरूर टेम्पल के बारे में आपने सुना होगा। अच्छा, कमेंट करके बताइएगा मसरूर को हिमाचल प्रदेश का क्या बोला जाता है। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन अलाइड में पूछा गया है। ठीक है, अलाइड एग्जाम की भी तैयारी बहुत सारे बच्चे कर रहे होंगे, बहुत जल्दी बैच लॉन्च होने वाला है उसका भी। तो सातवीं और आठवीं शताब्दी में जो है वो अलाइड, मतलब सॉरी अलाइड का नहीं, मसरूर मंदिर का निर्माण जो है वो किया गया था। ठीक है जी, बस इतना इसके बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, धारों की धार किला, कौन सा किला? धारों की धार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ठीक है, धारों की धार, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका सोलन। सेकंड आंसर इसका सही रहेगा। ठीक है, सोलन जो है वो धारों की धार किला वहां पर पड़ता है। अच्छा, सोलन की बात करें और भी यहाँ पर किले पड़ते हैं, जैसे कि आपका मलोन किला हो गया, ये भी आपको याद रखना है। मलोन किला कहाँ पर पड़ता है? ये सोलन में पड़ता है। उसके बाद रामशहर किला हो गया, रामशहर किला पड़ता है आपका, ये भी सोलन में पड़ता है। ठीक है, दो किले याद रखने हैं आपको। ठीक है जी, उसके बाद नालागढ़, नालागढ़ किला, ये भी आपका सोलन में पड़ता है। तो तीन किले, तो नालागढ़ तो चलो आपको नाम से याद ही आ जाएगा, बट रामशहर और मलोन किला आपको याद रखना है अच्छे से। ठीक है जी। अच्छा, मलोन किले के बारे में एक और चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट बताता हूँ कि ये जो है वो कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इनमें से निम्नलिखित में से कौन सा किला जो है वो सिरमौर नहीं सॉरी सोलन और बिलासपुर की सीमा पर स्थित है। किसकी? इसकी सोलन प्लस बिलासपुर की सीमा पर, बिलासपुर की सीमा पर। तो वो कौन सा किला है? वो है आपका मलोन का किला। ठीक है जी। उसके बाद एक बहुत फेमस किला कई बार पूछ लिया जाता है, कमलाहगढ़। कमलाहगढ़, कमलाहगढ़ किला कहां पर है? कमलाहगढ़ किला पड़ता है आपका सरका घाट में। सरका घाट ये कहां पर पड़ता है? मंडी में। ये प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, किसके द्वारा? सूरज सेन के द्वारा इसको जो है वो बनाया गया था, सूरज सेन के द्वारा, ये याद रखिएगा। अच्छा, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट ही बोलूंगा मैं, मानगढ़ किला। अच्छा, मानगढ़ किला जब पढ़ाया जाता है, मैंने बहुत बार पढ़ाया है, तो बच्चों को इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि मानगढ़ किला भाई है कहाँ कहाँ पर, कोई कहीं आंसर बताता है, कोई कहीं आंसर बताता है। तो मानगढ़ किला सबसे पहले तो आपका पड़ता है सिरमौर में, सिरमौर की पच्छाद तहसील में आपका जो है वो मानगढ़ किला पड़ता है। सेकंड मानगढ़ किला जो पड़ता है वो पड़ता है आपका कुल्लू में। ठीक है, कौन सी तहसील? आपकी बंजार। ठीक है, और थर्ड आपका मानगढ़ किला जो पड़ता है वो पड़ता है आपका कांगड़ा में। ठीक है जी, कांगड़ा में पड़ता है और ये पड़ता है आपका देहरा में। तो ये तीनों जगह पर जो है वो मानगढ़ किला पड़ता है। आपने मंदिर के केसेस में देखा होगा बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं जिनका नाम सेम है बट अलग अलग जगह पर जो है वो पड़ते हैं। तो आपका मानगढ़ किला सिरमौर में भी पड़ता है, कुल्लू में भी पड़ता है और कांगड़ा में पड़ता है। तो कंफ्यूज होने की जरूरत आपको यहाँ पर नहीं है। ठीक है, मलोन किला सोलन और बिलासपुर की सीमा पर पड़ता है। रामशहर किला भी मैंने आपको बता दिया, नालागढ़ तो आपको पता ही है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको जो है वो इंपॉर्टेंट याद रखनी है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन है, राक्षस पूजा कहाँ पर आम प्रथा की तरह पाई जाती है। अब ये क्वेश्चन तो मैक्सिमम बार पूछा भी गया है वैसे, और आपको पता ही होगा कि राक्षस पूजा जो है वो कहाँ की प्रसिद्ध है, ठीक है। तो चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही आंसर है वो है आपका किन्नौर। राक्षस पूजा जो है वो किन्नौर की फेमस है। अच्छा, और कौन कौन से त्यौहार हैं किन्नौर के? सबसे इंपॉर्टेंट तोशिम जो पूछा जाता है, तोशिम, तोशिम त्यौहार कहाँ का है? किन्नौर का है। अच्छा, तोशिम में जो है वो यंग, जो आपके यंग पुरुष होते हैं, ठीक है, यंग मेल होते हैं जो, ठीक है, एक तरीके से वो जो है वो हिस्सा लेते हैं। सेकंड आपका हो गया फुलेज, ये भी आपका जो है वो किन्नौर से रिलेटेड है। उसके बाद आपका उखयांग भी जो है वो किन्नौर से रिलेटेड है। फिर आपका चतरैल हो गया, ये भी आपका किन्नौर से रिलेटेड है। और उसके बाद आपका दखरेन हो गया, ये भी आपका किन्नौर से रिलेटेड है, ठीक है। तोशिम, फुलेज, उखयांग, चतरैल और दखरेन। इसके अलावा लोसर, लोसर का संबंध कुछ कुछ जो है वो लाहौल एंड स्पीति से भी माना जाता है, मतलब उससे भी नव वर्ष से रिलेटेड इसको बोलते हैं, ठीक है। वैसे ज़्यादातर लाहौल स्पीति से ही माना जाता है, बट बहुत जगह पर आपको मेंशन जो है वो मिल जाएगा कि किन्नौर में भी इसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो तोशिम, फुलेज, उखयांग, चतरैल और दखरेन ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखने हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य अवयस्क लड़कियों द्वारा किया जाता है? यहाँ पर पूछा गया है नृत्य के बारे में, डांस के बारे में, जो कि माइनर गर्ल्स के द्वारा जो है, लड़कियों के द्वारा, लड़कियों के द्वारा यानी कि माइनर गर्ल्स के द्वारा जो है वो किया जाता है। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका कीकली, ठीक है। कीकली नृत्य जो है वो आपका अवयस्क लड़कियों यानी कि माइनर गर्ल्स के द्वारा किया जाता है। अच्छा, कीकली नृत्य किससे रिलेटेड है, मतलब कहाँ से, कौन सी डिस्ट्रिक्ट से? तो चंबा डिस्ट्रिक्ट से जो है वो आपका संबंधित है। घुरई नृत्य भी आपका चंबा से रिलेटेड है, गद्दी भी आपका जो है वो चंबा से है। ये तीनों आपके चंबा में पड़ते हैं, तो तीनों आपको याद रखने हैं। उसके अलावा और भी मैं आपको बता देता हूँ, तो कीकली हो गया, ठीक है, गद्दी हो गया। गद्दी याद रखिएगा कि इसमें जो है वो ये मेल्स के द्वारा किया जाता है, यानी कि पुरुष के द्वारा किया जाता है, और गीत जो गाए जाते हैं यानी कि जो गाने गाए जाते हैं वो फीमेल के द्वारा किए गाए जाते हैं, ठीक है। घुरई नृत्य भी सिर्फ जो है वो फीमेल के द्वारा किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा आपका घुरई हो गया, डंगी हो गया एक आपका, ठीक है, डंगी, डंगी में क्या है कि ये भी आपका फीमेल के द्वारा किया जाता है, डंगी नृत्य। ये सारे चंबा से रिलेटेड है। चंबा में और कौन सा हो गया, डेपक हो गया। वैसे तो ज़्यादातर नाम से ही आते हैं, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए। डेपक भी जो है वो चंबा का प्रसिद्ध है। फिर आपका एक हो गया झांझर, झांझर भी चंबा का प्रसिद्ध है, पूछा गया है प्रीवियस ईयर में। सैन नृत्य हो गया। सैन नृत्य क्या है कि ये भूतों को भगाने के लिए किया जाता है, भूतों से रिलेटेड है, भूतों को भगाने के लिए किया जाता है। फिर सैन के बाद आपका पंगवाल हो गया। पंगवाल में क्या है कि भाई जो आपका मेल होते हैं ये आपके दिन में करते हैं, और जो फीमेल होती है ये आपकी इवनिंग में करती है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा पंगवाल। और एक हो गया आपका फुलियाना।
तो फुलियाना भी किससे? चंबा से। तो चंबा में कितने हो गए? घुरई हो गया, गद्दी हो गया, कीकली हो गया, डंगी, डेपक, झांझर, सेन, पंगवाल, ये सारे आपको जो है वो याद रखने हैं, ठीक है जी। उसके बाद एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, जाजनी। जाजनी क्या होता है? जाजनी एक वर्ड है, जाजनी बोला जाता है आपका आभूषण को, यानी कि जो गहने होते हैं जो कि आपके नृत्य के समय या डांस के समय पहने जाते हैं, जो भी आपका साजो श्रृंगार का सामान होता है, आभूषण होते हैं, उनको जाजनी बोला जाता है। एक होता है आपका डागरा। डागरा क्या होता है? डागरा होता है आपका जब भी आप डांस करते हो, ठीक है, इनमें से कोई भी डांस हो रहा है तो उसमें जो भी कुल्हाड़ियाँ यूज होती हैं, कुल्हाड़ियाँ, डांस की कुल्हाड़ियाँ, उनको जो है वो डागरा बोला जाता है। तो जाजनी और डागरा जो है वो याद रखिएगा। तो मैक्सिमम चंबा के नृत्य मैंने आपको बता दिया, जाजनी डागरा क्या होता है ये भी आपको I hope समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश का अंतिम चीफ कमिश्नर कौन था? ठीक है, चीफ कमिश्नर की बात यहाँ पर हो रही है, कौन था निम्नलिखित में से। अच्छा, ये चैप्टर मैंने पटवारी कोर्स में कवर करवा दिया है आपको और अच्छी तरीके से बहुत सारे बच्चों को जो है वो पसंद आया है कि हमें अच्छे से जो है वो समझ आ गया है। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं कि कौन था, तो इसका जो सही आंसर है, ठीक है, वो है आपका भगवान सहाय। ठीक है जी, लास्ट पूछा गया है, अंतिम, ठीक है, क्वेश्चन की तरफ ध्यान दोगे तो यहाँ पर लास्ट पूछा गया है, फर्स्ट नहीं पूछा गया है। तो लास्ट जो आपके चीफ कमिश्नर थे वो थे भगवान सहाय। फर्स्ट कौन थे? फर्स्ट थे आपके एनसी मेहता। तो ये याद रखिएगा कि फर्स्ट आपके जो है वो भगवान सहाय थे, और मतलब लास्ट जो थे वो भगवान सहाय थे और फर्स्ट थे आपके एनसी मेहता। चीफ कमिश्नर का मतलब है आपका यहाँ पर मुख्य आयुक्त, ठीक है। जब हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त क्षेत्र था तो यहाँ पर जो है वो आपके मुख्य आयुक्त बनाए गए थे। तीन मुख्य आयुक्त जनरली बनाए गए थे, पहले एनसी मेहता थे, सेकंड जो थे वो आपके ई पेडरल पेडलर मून थे, और उसके बाद जो है वो थर्ड थे आपके भगवान सहाय, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जो है वो याद रखनी है। देखिए हिमाचल प्रदेश का जो गठन हुआ था, दोबारा से मैं एक बार बता देता हूँ, 1948 को जो हुआ था 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर, और फिर 1948 से लेकर 51 तक जो है ये आपका मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा। मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा तो इसमें क्या बनाए गए, इसमें आपके चीफ कमिश्नर बनाए गए। फिर 1951 से लेकर 56 तक ये जो है वो पार्ट सी यानी कि ग श्रेणी का राज्य रहा, जिसमें आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, ठीक है। और फिर 56 से लेकर 71 तक जो है ये आपका यूटी रहा, ठीक है, जिसमें भी लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। और उसके बाद 25 जनवरी 1971 को जो है वो हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला और ये एटीन स्टेट बना। तो इसके बारे में कंप्लीट मैंने कोर्स में आपको एक पूरा चैप्टर करवाया अच्छे से कि कौन कौन लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, क्या क्या हुआ है, किस तरीके से हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आप जो है वो वहाँ पर पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, I hope आपको समझ आए होंगे। बाकी अगर आप हिमाचल प्रदेश पटवारी की तैयारी कर रहे हो तो ज़रूर इस कोर्स को एक बार जो है वो डेमो तो ज़रूर जाकर देखिएगा। डेमो देखने में कोई भी यहाँ पर फीस आपकी नहीं लगेगी, आपको पसंद आएगा तो आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत जल्दी जो है वो सीट्स फुल होने वाली है, उसके बाद कोई भी एडमिशन जो है वो आपकी यहाँ पर नहीं ली जाएगी, तो आप जाकर जो है वो देख लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।